क्या नाम है आपका?
शैलेंद्र यादव आद्या।
अच्छा, मैं अगर पूछूं आपके विधानसभा क्षेत्र में बीजेपी का विधायक है, रोजगार की स्थिति क्या है यहाँ पर?
रोजगार की स्थिति बहुत मंदी है।
क्यों युवा जो यहाँ के हैं वो रोजगार किस तरीके से कैसे तलाशते हैं?
रोजगार बहुत अच्छी तरह तलाशते हैं, कोई रोजगार नहीं मिला किसी को। 2017 से कोई रोजगार नहीं है।
तो उम्मीद है कि shivpratap yadav अगर निर्दलीय या फिर समाजवादी पार्टी किसी भी दल से आते हैं तो वो क्या कुछ करे रोजगार के लिए?
बहुत कुछ करेंगे वो, आम जनता के लिए बहुत कुछ करेंगे।
तो इस बार सपोर्ट shivpratap yadav को,
जी बिल्कुल, साम दाम दंड भेद तन मन धन से।
हर तरीके से यादव को वोट दिया जाएगा क्योंकि वो मेहनती है, ज़मीन पर उतर करके कामकाज करते हैं। यहाँ की जो आम जनता उनसे बातचीत करने की कोशिश कर रहे हैं, जानने की कोशिश कर रहे हैं कि जसराना विधानसभा सीट का क्या कुछ माहौल है। लगता है कि विधानसभा क्षेत्र में बीते कुछ पाँच सालों में कामकाज हुआ है?
ऐसा है, हम सुखर सिंह हैं गढ़ी के, और पप्पू लोधी की तो बात ही ख़त्म कर दो। वे तो काऊ मतलब सौदा नहीं, पाँच साल तक ना मैंने समाज में देखा है कि न किसी के दुख दर्द में शामिल हुए, ना ही किसी, उनकी तो बात ही ख़त्म है। अब रही बात जसराना विधानसभा की, सपा की सीट की,
ये जानना चाह रहा हूँ, एक एक मिनट मैं आपसे ही सवाल ले रहा हूँ। आप कह रहे हैं कि पप्पू लोधी को भूल दिया, भुला दिया जाए, क्या क्या कामकाज होना चाहिए था जो नहीं हुआ?
अरे उनकी तो बात ही ख़त्म कर दो, तो जीरो है मामले ख़त्म, उनसे हमें मतलब क्या है। रही बात सपा की, ठीक है, तो अक्षय कुमार ने तो पूरे जिले ही बर्बाद कर दो, पांचों सीटें बर्बाद कर दी। अच्छे जो अच्छे बात जो जानते हैं कि हम, हम लड़ रहे हैं, जनता, जनता ईश्वर है, जनता भगवान, जनता सब कुछ कर दी। राम प्रकाश जी जब सपा में रामी सिंह विधायक खड़े हुए तब राम प्रकाश जी जीतेगा, तो जनता में सब दम है, जनता सब कुछ कर दे भाई, ठीक। तो जो मतलब राम प्रकाश विधायक है गए तो टिल्लू विधायक है कोई देर ना लगे, शिव प्रताप जी विधायक है कोई देर ना लगे। शिव प्रताप के संग सब जनता है, सब हम लोग हैं, और जा स्थिति में जब तक इनकी बात सुनी है तब तक हम लोग सब तरह उनके संग हैं। और सब लोग
उम-, उम्मीद क्या है shivpratap yadav अगर विध-, विधायक बनते हैं चाहे किसी भी दल से, क्या कुछ करें अपने क्षेत्र के लिए?
जब विधायक ना तब भी सब में दुख दर्द में गए और बैठे, सबको मतलब मन लो और सबकी अपनी बात कही और अपनी सुनाई और उन सबकी सुनी जनता की। तो।
अच्छा, सबकी बातचीत सुनते हैं वो। क्यों भाई साहब, सच है ये shivpratap yadav बेहतर है, बढ़िया है?
बढ़िया है, अच्छा हाँ।
तो इस बार पूरा सपोर्ट किसको?
शिवप्रताप को।
और, अ, प्रदेश के लिए कौन बेहतर, योगी या अखिलेश?
अखिलेश।
तो ऐसे कैसे काम चलेगा कि अखिलेश तो चाहिए प्रदेश में, लेकिन आप उनके विरुद्ध निर्दलीय को खड़ा कर रहे हैं।
तो वो टिकट नहीं सही दी मैंने, टिकट गलत को दे दी है तो मतलब कैसे मतलब चलेंगे वहाँ?
तो अच्छा, समाजवादी पार्टी ने जिसको दी है टिकट सचिन यादव, उन वो कैसे इंसान है? वो मिलते हैं लोगों से, बातचीत करते हैं?
जब नौ आदमी कोई जानती नहीं मतलब तो कोई आदमी बाहर नहीं जानता को, कोई नहीं जानता है।
अच्छा, उनको कोई नहीं जानता। अच्छा, तो क्या वजह रही कि समाजवादी पार्टी सचिन यादव के ऊपर मेहरबान हो गई?
ये तो वही पैसे के ऊपर मेहरबान हुई है, उनके पास पैसा था, उन्होंने पैसा दे दिया, इसलिए समाजवादी पार्टी वहाँ मेहरबान हो गई। अब ये गरीब आदमी शुरू से किसान आदमी रहे तो इनके पास कहाँ से पैसा आया, सो पैसा दे के टिकट खरीद सकते हैं।
पैसों को लेकर के राजनीति शुरू हो गई है। क्या नाम है आपका?
मेरा नाम शोभेन सिंह है और देखिए यहाँ पर जो राजनीति चल रही है वो जनबल बनाम धनबल चल रही है। यहाँ पर क्या है कि जो टिकट दिया गया है जनता के आधार से नहीं दिया गया। जो सर्वे गए, जो जनता ने जिसको प्रत्याशी माना, जिसको अपना प्रतिनिधित्व करने के लिए भेजना चाहती थी जनता, उसको टिकट ना देकर धनबल को टिकट दे दी गई। आज यहाँ की आम जनता इतनी ज़्यादा गुस्से में है इसी वजह से कि कभी भी क्या गरीब का बेटा चुनाव नहीं लड़ सकता, क्या गरीब कभी राजनीति में नहीं जा सकता? अगर वो पाँच साल से मेहनत कर रहा है, हर व्यक्ति के दुख दर्द में जाने के लिए तैयार है, ईमानदार है, पढ़ा लिखा है, पार्टी ने टिकट काट दिया समाजवादी पार्टी ने, बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर किसी भी मुजरिम को सजा सुनाई जाती है, उसको फांसी दी जाती है, तो उससे पहले उसका गुनाह बताया जाता है। क्या हाई कमान ने ये सोचा कि हम शिव प्रताप जी को ये बताएं कि आपका ये निगेटिव पॉइंट है? अगर उनका गरीब होना निगेटिव पॉइंट है तो समाजवादी पार्टी को ये कहना चाहिए था कि आप गरीब हैं, आपको टिकट नहीं दिया जाएगा, टिकट दिया जाएगा पैसे वाले को। तो आपने उनकी नौकरी क्यों छुड़वाई 2017 में? वो अपना अच्छा खासा एक
मैं दर्शकों को बता दूं कि शिव प्रताप वही हैं जो 2017 तक लेक्चरार थे। समाजवादी पार्टी ने उनको ऑफर किया, उनको टिकट दी, विधानसभा का चुनाव लड़वाया। उसके बाद 2017 में उनकी हार हुई, लेकिन 2022 आते आते जब उन्होंने ज़मीनी स्तर पर कामकाज किया, उसके बाद समाजवादी पार्टी ने उनकी टिकट काट दी। अच्छा, मैं आपसे ये जानना चाहता हूँ, जसराना विधानसभा सीट पे क्या कुछ कामकाज होना चाहिए था जो बिल्कुल लोगों से जुड़ा हुआ था?
बिल्कुल, आप बहुत अच्छा पॉइंट लेकर आए हैं। सबसे पहले तो हम लोग नौजवानों के बारे में बात करेंगे कि यहाँ से जसराना तहसील से रोज़गार के लिए कोई व्यवस्था नहीं है। आज हमारे तहसील के अंदर कोई हॉस्पिटल की व्यवस्था नहीं है, अच्छे स्वास्थ्य केंद्रों की व्यवस्था नहीं है, यहाँ पर कोई भी अच्छे विद्यालय, डिग्री कॉलेजेस वगैरह नहीं है, जो कि यहाँ के बच्चे बाहर शुकाबाद, आगरा और उससे भी आगे जाते हैं। क्या कभी किसी विधायक ने यहाँ के ने ये सोचा कि क्षेत्र में यहाँ पर ऐसे विद्यालय हों जहाँ पर गरीब का बच्चा पढ़ पाए जाकर, वो भी उस स्तर की शिक्षा ले पाए ताकि वो अपने जीवन में कुछ कर पाए? किसी भी विधायक ने, एक ईमानदार पढ़ा लिखा व्यक्ति आता है तो हम उससे यही उम्मीद रखते हैं कि वो इन सारे पहलुओं पर काम करेगा, वो रोज़गार पर काम करेगा, वो शिक्षा पर काम करेगा, वो स्वास्थ्य पर काम करेगा, जो कि शायद किसी भी स्वस्थ समाज के लिए रीढ़ की हड्डी का काम करते हैं। तो शिव प्रताप जी से पूरे जसराना तहसील को यही उम्मीद है कि वो इन विषयों पर काम करके और लोगों को जो चाहते हैं, जो उम्मीदें हैं, वो उन पर खरा उतरेंगे। और यहाँ की जनता ये एक बार फिर जवाब देने के लिए तैयार है कि जसराना सूरवीरों की धरती है, यहाँ पर हमेशा जनबल जीता है, धनबल कभी भी नहीं जीता। इतिहास उठाकर देख लीजिए, चाहे वो आप 2007 का चुनाव ले लीजिए जहाँ पर राम प्रकाश जी को जिताया, अगर धनबली जीतता तो पिछली बार सांसद जी हमारे यहाँ से जीत जाते, अगर धनबली जीतता तो डिम्पल यादव जी भी यहाँ से जीत कर जाती। जसराना हमेशा जनबल पर रहा है, कभी भी धनबल पर नहीं रहा है।
जनबल पर रहा है जसराना, धनबल पर नहीं रहा। क्या नाम है आपका?
मेरा नाम दीपेंद्र कुमार।
पप्पू लोधी की मैं बात करूंगा, पप्पू लोधी कैसा कामकाज करते हैं?
विधायक जी जब से एमएलए का चुनाव जीते हैं तब से क्षेत्र में आई नहीं है वो। वो ज़्यादातर फोकस अपनी बिजनेस पे करते हैं, वो अपने बिजनेस से मतलब है उन्हें, उन्हें क्षेत्रीय जनता से कोई मतलब नहीं है।
आप युवा हैं, क्या करते हैं मौजूदा?
मैं अभी एचडीएफसी बैंक में जॉब करता हूँ।
तो रोजगार को लेकर के क्या स्थिति है आपके विधानसभा क्षेत्र में?
हमने तो प्राइवेट सेक्टर की जॉब पकड़ ली है, उस पर हम लोग काम कर रहे हैं। सरकारी नौकरी का तो हमने दिमाग से ख्याल निकाल दिया है जब से ये बीजेपी का राज आया तब से।
प्रदेश में कौन सी सरकार लगता है कि बेहतर कामकाज करेगी, रोजगार देगी, महंगाई कम करेगी?
हम समाजवादी हैं और अभी तक समाजवादी थे, बट सत्ता ने ऊपर से हाईकमान ने गलत अपना निर्णय ले लिया, इसके चक्कर में हम समाजवादी के खिलाफ हैं। हम सत्य के साथ रहे हैं, सत्य के साथ रहेंगे।
तो प्रदेश में कौन बेहतर, योगी या अखिलेश?
अखिलेश, हमने कहा हम समाजवादी हैं और हम अभी तक समाजवादियों के साथ थे और हैं और रहेंगे, बट ऊपर से हाईकमान का गलत निर्णय के कारण हम लोग उनके खिलाफ हैं।
अगर निर्दलीय में shivpratap yadav जीत जाते हैं तो क्या योगी आदित्यनाथ भी मुख्यमंत्री अच्छे लगेंगे?
बिल्कुल नहीं।
बिल्कुल नहीं, अखिलेश यादव अच्छे लगेंगे। क्यों भाई साहब, प्रदेश के लिए कौन बेहतर?
हमारे लिए तो वैसे अखिलेश जी थे, अखिलेश के लिए हमने सोचा था क्योंकि वो युवाओं के लिए एक रीढ़ की हड्डी हुआ करते हैं, लोग उनके लिए वाहवाही करते हैं, उनके काम की तारीफ भी होती है पूर्वांचल से लेकर पश्चिम तक। खास करके युवा वर्ग है जो 40 साल से लेकर के 20 साल का जो नया
लेकिन अब जसराना में तारीफ नहीं हो रही अखिलेश यादव।
जसराना में थोड़ी भूल हो गई है उनसे और ये गलती हुई है कि उन्होंने निमंत्रण देने के बाद में और किसी को निमंत्रण दिया, ये नौता बैर कहा जाता है। तो उन्हें तो 5 साल पहले ही कह दिया होता कि अब की बार हम तुम्हें नहीं करेंगे, तो वो अपना बिजनेस कर रहे होते। फिर पहले तो उन्होंने बुलाया और बुलाने के बाद जब उन्होंने क्षेत्रीय स्तरों पर घर घर जा कर के लोगों की समस्या सुनी, उनके <clears throat> अच्छे बुरे कार्यों में गए, फिर भी लोगों ने उन्हें सराहा कि चलो ये पढ़ा लिखा बंदा है और अच्छा ईमानदार है, ईमानदार बाप की संतान है तो अच्छा ही होगा। और ये हमारे लोक कल्याण में और पूरे लोकतंत्र में यही एक हाल होता है कि धन्ना सेठों के लिए ये जगह नहीं होती। राजनीति, राजनीति एक जो है जन समुदाय की होती है।
अच्छा, मैं थोड़ी देर के लिए आपसे विधानसभा क्षेत्र की बात छोड़ करके पूरे प्रदेश की बात करता हूँ। आपको लगता है कि गुंडा राज कम हुआ है uttar pradesh में?
देखिए, गुंडा राज की अगर आप बात करें, जो सही बात तो ये है कि गुंडे ही तो वही करते थे जो आज राज कर रहे हैं।
मतलब आप BJP वालों को कह रहे हैं?
हाँ, क्योंकि वही जो है दंगा और फसाद किया करते थे, आज वो सरकार में है तो वो नहीं करने दे रहे हैं। और गुंडई की बात यह है कि जब तक अपराध जो है थाने में दर्ज ही नहीं होगा तो गुंडा कहाँ से आ जाएगा, गुंडा कहाँ से तुम्हें, आपको कहाँ दिखाई देगा। गुंडई अगर देखना चाहते हो तो गुंडई तो हर जगह है। आप चौराहे पर जाइए जहाँ दारू के ठेके चलते हैं वहाँ पर, तो कोई विशेष समुदाय को आप टारगेट कर भले, भले करें दें, लेकिन गुंडई तो हमेशा रही है। और मेरा अंदाज़ ये है कि अब और बढ़ गया है ये भ्रष्टाचार, मैंने तो यहाँ तक समझा है।
भ्रष्टाचार बढ़ गया है।